नमस्कार मेरा नाम राजनात है और मैं आज आपको बताने वाला हूँ आज तो लेके जैसे कि आप देख रहे हैं कि रोटी बनाने के लिए सबसे पहले हम लोग यहुँ के आटी का इस्तमाल करेंगे उसको अच्छी तरग होते हैं उसको अच्छी तरग होते हैं और ऐसी पहले एक बेलो एक चौका आटा साथ थोड़ा सा पानी और एक तवा तवे को गरम करें साथ में धीरे धीरे छोटे-छोटे गोले बनाके आटे को लोई बनाते हुए इसको धीरे-धीरे बेलन से अच्छी तरह से गोल बनाया है जैसा की हमारी एसिस्टेंट दिखा रहे है हाव तो मेक गोल रोटी देखिए प्रोसेस अब वेटिंग गोल रोटी आपके गोल ना बनाता है प्लीज किसी वीच में अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे ते प्लीज लाइक एंशे और सब्साइब करें हमारे चैनल को पॉफलर बनाये इसी तरह से हम आगे भी आपको अच्छी अच्छी प्रीटियो दिखाते रहेंगे जैसा कि आप देख रहे हैं कि वहां पे रोटी त्यार हो चिती है और यह पहली रोटी सक्सेस्विली बहुत अच्छी बन चुकी है बहु सब्सक्राइब बहुत ही अच्छा गोल रोटी बना रहे हैं हाट बेगिना डॉल के जो ही यहां से जो चाय प्लोड होई और यह रोटी इसको बेले हुई लोई को हमने तवे पर रख दिया है इसे दो से तीन सेकेंड तक तवे गरम तवे पर रखें इसके साइड साइड का इसको थोड़ा सावा घुमा दें अब देख रहे हैं यहां बीच में आपको यह चोटे-चोटे-चोटे बबल्स टाइप दिखने शार्ट हो गए है तो इसको वापस उल्टा कर दें पलट दें जैसा कि आप देख रहे हैं कि रोटी दीरे-दीरे पकना शुरू को चुकी ह में इसको घुमाते हैं और यह प्रोसेस बहुत ही कठीन है क्योंकि लगातार सपना को हमारी स्विष्ट्रिन को लगातारी तरफ रोटी बेनना है और साथ में पकाना पकाना भी है जो कि बहुत ही कठनका है इसे फुलाएंगे रोटी तब तक अच्छी नहीं मलती जब तक फुल के एकडम गोल ना बन चाहिए और यह देखिए आपकी पहली रोटी दूसरी रोटी सक्सेस्फुली तयार है ना सोगल ना प्रिट लगतार ही बनाता है जैसा आपने देखा यहां पे हाव टुमेक गोल रोटी मैं स्कुवर राजनात आपका क्याम्रामन और यह हमारे प्लीस हमारे चैनल पर लाइक और सब्सक्राइब करें और ज्यादा स्वेड़े से शेयर करें धने वागता है